हेलो गाइस दिस इस एनुबा बगरवाल और बहुत-बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर एक नई वीडियो के साथ, एक नई टॉपिक के साथ अटेच्मेंट, अटेच्मेंट क्या होता है? अटेच्मेंट एक ऐसी चीज है जो हमें एक इनसान से जुड़े रखती है अब रिष्टा अगर खतम हो गया तो हमें उस इनसान से जुड़े रहने की जरुवत तो है नहीं लेकिन attachment की वज़े से हम कही न कही उस इंसान से जुड़े रहते हैं और अपनी life में आगे बढ़ नहीं पाते हैं तो बहुत से लोग, बहुत सी परिशानिया मेरे पास लेकर आते हैं मेरे sessions लेते हैं, let's talk sessions जिन में मैं बात करता हूं उनसे और वो मुझे बताते हैं अकसर की attachment को कैसे खतम करें वो अकसर मुझे से पूछते हैं, सवाल करते हैं तो मैं उन्हें advice देता भी हूं बट कही न कहीं मुझे लगता है कि ये चीज मुझे एक वीडियो में बताने की बहुत सरु होता है देखो, सबसे पहली चीज attachment तब खतम हो सकता है जब आप उस इंसान के लिए नहीं लेकिन अपने लिए जीना स्टार्ट करें अब तक क्या हो रहा था एक रिष्टे में हम दूसरों के लिए जीते हैं feelings है, प्यार है, बेशुमार प्यार है, बेंतिहां प्यार है unconditional love है तो जाइड सी बात है हमारी सारी जिंदगी हम उसी के बारे में सोचते हैं हम हमारा जितना समय उसके साथ गुज़रता है हम सिर्फ उसी के लिए होते हैं उसी के लिए dedicated कर देते हैं अपनी life बहुत आगे तक का सोच लेते हैं जिसकी वज़र से हम अपने बारे में सोचना बिल्कुल बंद कर देते हैं हम अपना कुछ नहीं अब हमारा relationship में अपना कुछ नहीं होता relationship में सब दूसरों कहीं होता है तो अपने बारे में जब एक इनसान सोचता है अपने आप से प्यार करता है self love करना start करता है तो detachment होना start होता है जब तक आप अपने बारे में नहीं सोचोगे जब तक आपको यह realize नहीं होगा कि मैं भी कुछ हूँ, मेरा भी अपना एक वजूद है मैं भी कहीं exist करता हूँ मेरी भी कोई अपने सपने हैं तब तक आप उसके बारे में सोचना नहीं शुरू करोगे, तब तक आप दूसरे इंसान से दूर कैसे होगे, जाहिड सी बात है, तो self-love is one of the most important things, जो हमें शुरू कर देनी चाहिए, और self-love करने के लिए सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचना होता है, अपने बारे में selfish होना नहीं होता, बट self-love करना है, selfishness और self-love में भी फर्क होता है, selfish में जब आप दुनियादारी को लात मार देते हो, अपने फायदे करने के लिए दूसरों के नुकसान पर आ जाते हो, तब वो selfishness होती है, लेकिन जब आप सिर्फ अपने बारे में सोचते हो, अपने आप से प्यार करते हो, तो वो self-love होता है, इसमें आप दूसरों को नुकसान नहीं दे रहे हो, दूसरों को नुकसान दूसरों को चोट नहीं पहुँचा रहे हो, दूसरों के sentiments hurt नहीं कर रहे हो, तो self love करो, प्यार करो खुछ से, ये सोचो कि यार मैं भी कुछ हूँ, मेरे भी अपने सपने हैं, मेरे भी अपनी चीज़ हैं, मुझे अब उनके बारे में सोचना है, मेरा रिष्टा खतम हो गया ठीक है, मैं मानता हूँ, लेकिन अब मुझे आगे बढ़ना है, अपने आप स तो self love करना start होते हो, जब आप self love करना start करोगे, तो आप दूसरों से detach होना start हो जाते हो, तो सबसे पहला point है self love, दूसरा point ये है कि अपने आपको busy रखो, जब आप अपने आपको busy रखोगे, तो जाहिर सी बात है, दूसरे लोगों के बारे में कम से कम सोचोगे, बले ही ची अपने आपको बिजी रखोगे, उतना ज्यादा अच्छा है, उतना कम सोचोगे, क्योंकि जितना खाली रहता है एक इनसान, उतना अपने एक्स के बारे में सोचना, लोगों से जिन से आप अटेच हो, उनके बारे में सोचना, वो सब चीज़े बहुत हो नहीं लगती है, इंसान अब आपके लिए इंपोर्टन नहीं है, अब आपके लिए इंपोर्टन क्या है, आपके लाइफ के गोल्स, आपकी चीज़ें, जो आपके लिए इंपोर्टन आपकी फैमिली, ये लोग आपके लिए इंपोर्टन है, जो लोग आपसे प्यार करते हैं, वो लोग आ अटेच होगे, अटेच्मेंट तब खतम होता है जब आप अपने बारे में सोचना शुरू करते हो, अपने लिए जीना शुरू करते हो, अपने आप से प्यार करते हो, अपने आपको बिजी रखते हो, ठीक है, तो बिजी रखना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है अपने और कभी ना कभी वो रिष्टे किसी ना किसी मोड पे खतम हो जाते हैं तो जो सच है जिंदिगी का वो यही है कि रिष्टे अगर बने हैं तो कभी ना कभी खतम होंगे वक्त से पहले खतम हो जाएं चाहें आपकी उमीद जहां तक जा रही थी जो आपने सपने देखे थे उस से पहले खतम हो जाएं या आपके सपने पूरे हूं ये आपकी किसमत के उपर है लेकिन इस चीज को समझना बहुत जरूरी है कि जिन्दिगी का सच यही है जो इंसान आया है वो कभी ना कभी जाएगा इस चीज को एकसेप्ट करो जितना जल्दी आप अपने अतीत को अचको समझते हो, उसे अपनाते हो, और अपने आपको बिजी रखते हो, यही है, यही सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है, ठीक है, डिटेश्मेंट करने के लिए मेरा चौता पॉइंट है, कि अपने आप पे और अपने भगवान पे भरोसा रखना बहुत जरूरी है, कई तरीके के सवाल आते हैं हमारे दिमाग में, जिसकी वज़े से हम, उन सब सवालों के भवंडर में गुमते रहते हैं, गुमते रहते हैं, और भगवान से भी शिकायते करते हैं, तरह तरह की फरियादे करते हैं, भगवान पे भरोसा रखो, खुद पे भरोसा रखो कि तुम इस चीज से निकलोगे, भगवान पे भरोसा रखो कि वो तुम्हें इन चीजों से निकालेंगे जो भी तुम्हारी लाइफ में हुआ है वो अच्छे के लिए हुआ है किसी इंसान का आना, किसी इंसान का जाना सब लिखी है, ठीक है तो जो भी चीजें लिखी हैं जो भी चीजें आपकी किस्मत में हैं वो चीजें होंगी भगवान पे इस चीज के लिए भरोसा रखो कि अगर उन्होंने आज आज आपको इस सिच्वेशन में डाला है, तो वो इसलिए डाला है क्योंकि वो आपको कुछ सिखाना चाते थे वो आपको किसी तरीके का लेसन देना चाते है कोई लेसन सिखाना चाते है जिसकी वज़े से वो इस चीज में आपको डाल रहे है तो अगर आपको इस चीज में डाल रहे है तो आपको इन चीजों को सीखने की समझने की बहुत जरूरत है अपने भगवान पे भरोशा रखो खुद पे भरोशा रखो कि हाँ भाई मैं अपने आपको निकालूँगा चाहär कुछ भी हो जाये मैं अपने आपको इस situation से निकाल के रहूंगा भगवान पे और खुद पे भरोशा रखना बहुत जरूरी है अब आते हैं मेरे अगले पॉइंट पे जो कि पांचवा पॉइंट है कि अपने परिवार के साथ वक्त बिताओ कई बार क्या होता है रिलेशन्शिप में हम अपनी फैमिली से बहुत दूर हो जाते हैं अपने परिवार के साथ जितना वक्त बिताओगे उतना आप लोगों से डिटेच होगे जतना ज़्यादा आप अपने आपको बिजी रखोगे उतना ज़्यादा डिटेच होगे जतना ज़्यादा आप अपने आप से प्यार करोगे उतना ज़्यादा डिटेच होगे जतना ज़्यादा भरोसा रखोग भगवान पे और खुद पे उतना ज़्यादा डिटेच होगे ठीक है और मेरा अगला पॉइंट भी यही है कि वक्त को वक्त दो यार I know, चीज़ें इतनी जल्दी नहीं हो सकती, चीज़ें रातो रात नहीं बदल जाती है लेकिन अगर आप अपने आप पे भरोसा रखते हो, वक्त को वक्त देते हो, तो सब ठीक हो जाता है मैंने हमेशा कहा है, पिछले 6-7 सालों से जब से मैं एक काम कर रहा हूँ, जब से मैं लोगों से बात कर रहा हूँ, जब से मैं लिख रहा हूँ, तब से मैं हमेशा एक ही बात कही है वक्त को थोड़ा वक्त दो, सब ठीक हो जाएगा जब आप वक्त देते हो ना वक्त को, तो सब कुछ ठीक हो जाता है, वक्त दीरे दीरे आपको लोगों से दूर कर देता है, वक्त दीरे दीरे आपको लोगों से डिटेच कर देता है, वक्त दीरे दीरे आपको एक अच्छा एक बेटर इंसान बना देता है, वक्त दीरे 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 उठाता भी है तो वक्त को थोड़ा वक्त हो सब ठीक हो जाएगा अगर आपको अभी भी मुझसे किसी भी तरीके की बात करनी है किसी भी तरीके के सवाल हैं आपके अंदर मेरे लिए तो आप मुझसे डिरेक्ली बात कर सकते हैं मेरे LessTalks Session में मेरी website anubabagrawal.com पर जाएए, वहाँ पर लेस्टॉक सेशन का एक सेक्शन है, वहाँ पर जाके आप मुझसे या मेरी वाइफ डॉक्टर सलोनी से बात कर सकते हैं, और किसी भी तरीके की relationship problems के बारे में बात करके 110% resolution with 110% satisfaction पा सकते हैं, तो एक मौका देखे देखिए, अगर आप किसी भी तरीके की emotional problem से गुजर रहे हैं, relationship को लेकर, या कोई भी problem है, तो आप discuss कर सकते हैं, और उस चीज को ठीक कर सकते हैं, कोशिश करिए, एक मौका देखर देखिए, अपने आपको, हमें, और अपने भगवान को, ठीक है, इस वीडियो को मैं यहीं end करता हूँ, अगर अगर ये वीडियो पसंद आई, तो like करिएगा, comment करके बताईए, क्या अच्छा लगा, अगली वीडियो का topic क्या चाते हैं, share करिएगा अगर ये वीडियो पसंद आई, subscribe करिएगा अगर आपको मेरी वीडियो और देखनी है, और भी मैंने पहले वीडियो बहुत सारी post करी हैं, relationship advices को लेकर, poetry को लेकर, बहुत सारी चीजें post करी हैं, तो मेरे चैनल को subscribe and follow जरूर करिएगा, और फिलाल के लिए बस इतना ही, चलता हूँ, अगली वीडियो में मिलता हूँ, एक नए topic के साथ में